हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग स्कूल के स्टेडियम में बचे हुए स्टूडेंट्स को दिखाने से होती है। वे लोग मॉन्स्टर के अटैक के कारण काफी ज्यादा डरे हुए थे। वहीं थोड़ी देर बाद मुबे अपने मोटो दोस्त और जूमिन के साथ वहां पर आता है। उसे भी स्टूडेंट्स को देखकर अंदाजा हो गया था कि वे लोग काफी ज्यादा डरे हुए हैं, जिसके बाद हमें स्टेडियम के कॉर्नर में टीचर्स के एक ग्रुप को दिखाया जाता है। वे लोग अब आगे क्या करना है उसके बारे में सोच रहे थे। तभी उनमें से एक टीचर को सेफ जोन के बारे में याद आता है कि सिटी में एक ऐसी जगह है जहां पर कोई भी मॉन्स्टर नहीं जा सकता, जिसे सुनकर सारे टीचर्स सेफ जोन में जाने के लिए कहते हैं। मगर इसमें एक प्रॉब्लम थी, वे लोग इतने सारे स्टूडेंट्स को एक साथ बाहर नहीं लेकर जा सकते, क्योंकि ऐसा करने से मॉन्स्टर की नजर उन पर पड़ सकती है और उन लोगों की जान खतरे में आ सकती है। जिस पर एक सेल्फिश टीचर कहता है कि जरूरी नहीं है कि हम स्टूडेंट्स को भी अपने साथ लेकर जाएं। <laughs> हम लोग अकेले भी वहां पर जा सकते हैं। लेकिन ये आइडिया बाकी के टीचर्स को पसंद नहीं आता, क्योंकि उनका मानना होता है कि टीचर्स को हमेशा अपने स्टूडेंट्स का साथ देना चाहिए। तभी मूफेन के टीचर को आइडिया आता है कि हम उन स्टूडेंट्स को पहले बाहर भेजेंगे जिन्हें मैजिक का यूज करना सही से आता है, ताकि वे लोग मॉन्स्टर्स को ट्रैक कर सके और फिर उनके बताए हुए रास्ते से हम बाकी के स्टूडेंट्स को सेफ जोन में लेकर जा सकते हैं। जिसके बाद अपने टीचर स्पेशल ग्रुप बनाने के लिए सारे स्टूडेंट्स से बात करते हैं, जिसे सुनकर कुछ बहादुर स्टूडेंट सामने आकर ग्रुप ज्वाइन करने के लिए तैयार होते हैं, जैसे कि जूम इन, जू और मूबे। इसके साथ और भी स्टूडेंट्स होते हैं जिनके बारे में मैं आपको एपिसोड के साथ बताऊंगा। वहीं यह सब जेंग और मूफेन गेट पर खड़े होकर सुन रहे थे, जिस पर मूफेन कहता है कि इतने सारे स्टूडेंट को बाहर लेकर जाना बेवकूफी भरा आइडिया है, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को मॉन्स्टर काफी इजीली ट्रैक कर सकता है, इसीलिए मैं भी स्पेशल ग्रुप ज्वाइन करूंगा। तभी जेंग उससे पूछता है कि ऐसी सिचुएशन में भी तुम इतने शांत होकर कैसे सोच पा रहे हो, जिस पर मूफेन कहता है कि तो क्या करना चाहिए, पैनिक में आकर अपने आप को मॉन्स्टर के हवाले कर देना चाहिए। जिसके बाद वे दोनों अंदर आते हैं और सभी स्टूडेंट को बताते हैं कि वे लोग भी स्पेशल ग्रुप ज्वाइन कर रहे हैं। वहीं मूफेन को देखकर सब लोग काफी ज्यादा खुश होते हैं, क्योंकि मूफेन उन सभी से काफी ज्यादा स्ट्रोंग होता है। तभी सीन कट होता है और हम लिनमिन को भागते हुए देखते हैं, क्योंकि उसके पीछे एक मॉन्स्टर पड़ा हुआ था। लिनमिन उस पर अटैक करने की कोशिश करती है, मगर वो मॉन्स्टर बच जाता है और अब वो लिनमिन पर अटैक करने ही वाला था कि सही टाइम पर येंग उसे बचा लेता है।
जिस पर लिनमिन उसे थैंक्स बोलती है और फिर येंग के पूछने पर बताती है कि उसने अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग को ब्लैक ऑर्गेनाइजेशन से बचाने के लिए मूफेन को दिया है, जो इस वक्त सेफ जोन की तरफ जा रहा है। हालांकि मुझे उसकी एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता। जिस पर येंग कहता है कि यह चीज तुमने काफी अच्छा किया, क्योंकि कोई सोच भी नहीं सकता कि अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग एक स्टूडेंट के पास है। साथ ही में वो यह भी कहता है कि मूफेन एक स्टूडेंट है, वो इस क्राइसिस में नहीं बच पाएगा, इसीलिए हमें जल्द ही उसे ढूंढकर उससे अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की बोतल लेनी होगी। तो इस तरफ सारे स्टूडेंट्स स्कूल के बाहर आ गए थे और टीचर के कहने पर वे लोग अपने बैच को टच करके अपना रूप बदल लेते हैं ताकि वे लोग आसानी से मैजिक का यूज कर पाए। तो दूसरी तरफ हम मूनिंग को अपने डेट के साथ सेफ जोन में लैंड करते हुए देखते हैं। वहीं जो सोल्जर्स मूनिंग के डेट को अंदर लेकर जा रहे थे, उनसे मूनिंग पूछती है कि स्कूल से कोई आया या फिर नहीं, जिस पर सोल्जर कहते हैं नहीं, अभी तक कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर नहीं आया है। जिसे सुनकर मूनिंग को और भी ज्यादा मूफेन की चिंता होने लगती है। तो इस तरफ टीचर स्पेशल ग्रुप के सभी स्टूडेंट्स को अलग अलग होकर मॉन्स्टर को ट्रैक करने के लिए कहते हैं, जिस दौरान जेंग को एक वन आई रेड मॉन्स्टर दिखता है, इसीलिए वो बाकियों को यहाँ पर बुलाता है। मगर जब टीचर और मूफेन वहाँ पर आते हैं तब वो मॉन्स्टर वहाँ से गायब हो चुका था। ये चीज देखकर जेंग को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो मॉन्स्टर अचानक से गायब कैसे हो गया। तो टीचर एयर एलिमेंट वाले स्टूडेंट्स को आगे का एक चक्कर लगाकर आने के लिए कहते हैं, जिसे सुनकर जेंग और लो नाम की लड़की आगे देखने के लिए जाती हैं। और जब लो आसपास का एरिया चेक कर रही थी तभी उसके पीछे एक रेड मॉन्स्टर आता है और देखते ही देखते उस पर हमला करके उसे मार देता है। वहीं उसकी चिल्लाने की आवाज सुनकर मूफेन तुरंत वहां पर आता है और लो की हालत देखकर चिल्लाते हुए अपना गुस्सा दिखाता है। इसके बाद सारे स्टूडेंट्स लो की डेड बॉडी के पास आते हैं, जिसकी हालत देखकर उन्हें काफी डर लग रहा था, क्योंकि वे लोग काफी अच्छे से जानते थे कि उनका एक गलत कदम उनकी जान तक ले सकता है। तभी जेंग अपनी गर्लफ्रेंड हीयू के पीछे से एक रेड मॉन्स्टर को आते हुए देखता है, मगर उसके इन्फॉर्म करने से पहले ही मॉन्स्टर हीयू पर अटैक कर देता है। ये देखकर जू नाम का स्टूडेंट अपनी लाइटनिंग एलिमेंट से मॉन्स्टर पर अटैक करने की कोशिश करता है, मगर मॉन्स्टर उसके अटैक से बच जाता है, जिसे देखकर मूफेन अपनी लाइटनिंग एलिमेंट से उस पर अटैक करता है, जिससे मॉन्स्टर पैरालाइज हो जाता है। और फिर टीचर लाइट एलिमेंट का यूज करके मॉन्स्टर को एक ही अटैक में मार देते हैं। इधर जू मूफेन से पूछता है कि तुमने मॉन्स्टर पर एक ही बार में अटैक कैसे किया, क्योंकि वो तो काफी फास्ट मूव हो रहा था।
जिस पर मूफेन कहता है कि हमें उसकी करंट लोकेशन पर नहीं, बल्कि उसकी बॉडी मूवमेंट को देखकर उसके फ्यूचर लोकेशन पर अटैक करना चाहिए, और मैंने ऐसा ही किया। इसके बाद जूमिन लो की डेड बॉडी को लेकर आती हैं, जिसे देखकर सारे स्टूडेंट्स निराश हो जाते हैं, क्योंकि दो मॉन्स्टर्स के एक साथ अटैक करने पर वे लोग उनके सामने टिक नहीं पाए, जिसके कारण उनकी एक मेंबर मारी गई। जिसे सुनकर मूफेन सभी से कहता है कि ये टाइम डरने का नहीं, बल्कि हिम्मत जुटाकर बाकी के स्टूडेंट्स को सेफ जोन तक लेकर जाने का है और हमें हार मानकर लो के सेक्रीफाइस को जाया नहीं जाने देना चाहिए, जिस पर सारे लोग एग्री करते हैं। आगे टीचर भी मूफेन से पूछते हैं कि इतनी खतरनाक सिचुएशन में भी तुम शांत रहकर सही डिसीजन कैसे ले पा रहे हो, जिस पर मूफेन कहता है कि मैंने दो सालों तक सिटी हंटर ग्रुप में काम किया है, वहां मैंने ऐसे कई सारे मॉन्स्टर्स के साथ फाइट की है और उसी के कारण आज मैं शांत रहकर डिसीजन ले पा रहा हूँ। तभी जेंग वहां आकर उन्हें इन्फॉर्म करता है कि उसने तीन वन आई वोल्फ मॉन्स्टर को देखा है जो अलग अलग लोकेशन पर है, जिसे सुनने के बाद मूफेन एक प्लान बनाता है जिसके अनुसार फर्स्ट वाले मॉन्स्टर को जेंग अपनी पावर की मदद से अपने पीछे लगाएगा, जिसके साथ ही उसे वो यह भी बताता है कि वन आई वोल्फ मॉन्स्टर को मुड़ने में काफी तकलीफ होती है, इसीलिए तुम्हें सीधे भागने की बजाय अलग-अलग डायरेक्शन में भागना होगा और इससे तुम्हें उसकी अगली लोकेशन के बारे में पता चलेगा और तुम उस पर अटैक कर पाओगे। जिसके बाद वो मूबे को अपनी आइस एलिमेंट का यूज करके सेकेंड मॉन्स्टर को ज्यादा से ज्यादा देर तक जमा कर रखने के लिए कहता है, जिस पर मूबे हाँ में जवाब देता है। और फिर थर्ड वाले मॉन्स्टर से लड़ने के लिए वो सभी से कहता है कि हमें एक साथ अपनी अलग-अलग पावर्स का यूज करके मॉन्स्टर पर अटैक करना होगा, जिससे मॉन्स्टर को अटैक करने का टाइम नहीं मिलेगा और इस तरह से हम उसे आसानी से मार पाएंगे। वहीं इस प्लान को सुनकर सब लोग काफी ज्यादा खुश होते हैं और मूफेन को उनका लीडर घोषित करते हैं। और फिर गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।